हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हैं आप सब ठीक होंगे। तो आज हम जिस टॉपिक पे बात करने वाले हैं करंट अफेयर का, बहुत ही इंपॉर्टेंट, बहुत हेल्पफुल है। जितने भी प्रेजेंट चीफ जस्टिस हैं अपने हाई कोर्ट के 2022 के पूरे अगस्त तक की अपडेटेड लिस्ट है, उनके बारे में डिटेल में वीडियो लेकर आ रही हूँ। उच्च न्यायालय के वर्तमान मुख्य न्यायाधीश के बारे में और विथ Tricks के साथ। इतनी अच्छी Tricks है कि आपको नाम देखते ही याद हो जाएगा, ठीक है, पहली बात तो। और दूसरी बात मैं थोड़ा पहले ब्रीफ में बताती हूँ कि क्या होता है हाई कोर्ट में, कैसे होता है, कितने सारे हाई कोर्ट्स हैं। और अगर हाँ आप मुझसे कहेंगे कि पूरी मैम डिटेल में वीडियो बना दीजिए, जैसे कि अपॉइंटमेंट्स पे है, क्वालिफिकेशन पे है, टेन्योर है, अगर मैंने यहाँ पे पूरा डिटेल में बना दिया तो बहुत लंबी वीडियो हो जाएगी, ठीक है। अभी मैं एक छोटा सा ब्रीफ डिस्क्रिप्शन दे दूंगी आपको। बाकी अगर आप कहते हैं हाई कोर्ट पे पूरी एक डिटेल में वीडियो लाइए, मैं ज़रूर लाऊंगी आप लोग के लिए, मुझे कमेंट डाउन में बताना, ठीक है। फिलहाल हम हाई कोर्ट्स के बारे में देखते हैं होता क्या है। तो हाई कोर्ट है एक हाईएस्ट, हाईएस्ट जुडिशियल कोर्ट होता है, ठीक है, हाईएस्ट जुडिशियल कोर्ट होता है, ठीक, अपने भारत में है, ठीक। और अपने भारत में कुल 25 है, 25 हाई कोर्ट हैं जो कि डिफरेंट स्टेट और डिफरेंट यूनियन टेरिटरीज में है, अलग-अलग स्टेट्स में और अलग-अलग यूनियन टेरिटरीज में है, और कुल मिला के 25 हैं, ठीक है, 25 हाई कोर्ट है हमारे पास, ठीक। अब क्या है देखिए, थोड़ा देखते हैं हम इसके बारे में। हाई कोर्ट में क्या है देखो, अगर हम आर्टिकल 214 से 231 के बारे में बात करें, 214 से 231 के बारे में, तो ये क्या बताता है, भारत में उच्च न्यायालयों के प्रावधान से संबंधित है, प्रोविजन से संबंधित है, provisions of high court in India, ठीक, कहीं पर नोट डाउन करते चलो। 214 से 231 उच्च न्यायालय के प्रावधानों से संबंधित है, ठीक। फिर बात आते हैं हम आर्टिकल 217। 217 में क्या है, आर्टिकल 217 में है उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की नियुक्ति से संबंधित है। ये है अपने अपॉइंटमेंट से, ठीक है, अपॉइंटमेंट ऑफ जजेस of the high court, high court के जजेस की अपॉइंटमेंट की लिस्ट है ये, ठीक। फिर आता है हमारा आर्टिकल 140, 141, इसमें सभी भारतीय न्यायालय भारत के सर्वोच्च न्यायालय द्वारा पारित निर्माणों, मतलब जितने भी निर्णय हैं और आदेश है उससे बाउंडेड रहते हैं, ठीक है, मतलब सुप्रीम कोर्ट से बाउंडेड रहते हैं ये सारे, ठीक। इनसे ऊपर जो होता है सुप्रीम कोर्ट, उसके जजमेंट से, उसके ऑर्डर से ही पास किया जाता है हर कुछ, ठीक। 141 में आता है। तो ये तो छोटी-छोटी डिटेल्स हैं जो कि आप लोग को हाई कोर्ट्स के बारे में पता होनी चाहिए, कितने हाई कोर्ट्स हैं, हाई कोर्ट क्या है, एक्चुअली हाईएस्ट जुडिशियल कोर्ट है अपने इंडियन स्टेट्स का, ठीक, और 25 हाई कोर्ट है अभी तक के। बाकी अगर आप कहेंगे कि मैम पूरा डिटेल में वीडियो बना दीजिए, मैं ज़रूर बनाऊंगी। फिलहाल अभी हम बात करते हैं जितने भी 25 हाई कोर्ट हैं उनके बारे में कि उनके कौन-कौन से जजेस हैं, ठीक है। अभी नए नए रिक्रूट भी हुए हैं, छः, हाँ, छः हाई कोर्ट्स के नए रिक्रूट हुए थे, उनके बारे में भी हम बात करेंगे। फिलहाल हम बात करते हैं आगे और विद Tricks के साथ, ठीक है। ध्यान से सुनना, हर चीज़ बहुत ही इंटरेस्टिंग लगेगा आपको, बिल्कुल ऐसा नहीं लगेगा कि रटना है, मैं रटने वाला हिसाब बताती ही नहीं हूँ, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे who has been appointed as the new chief justice of Allahabad high court. Allahabad उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? अपने राजेश बिंदल जी को। जो राजेश बिंदल हैं वो इलाहाबाद उच्च न्यायालय के नए चीफ जस्टिस बने हैं, ठीक। अब हम इसको कैसे याद कर सकते हैं, थोड़ा देखते हैं। इलाहाबाद क्या है? हमारा प्रयागराज, ठीक है। इलाहाबाद हर कोई जानता होगा। इलाहाबाद, इलाहाबाद में जो साउथ वाले हैं वो भी जानते होंगे, जो नॉर्थ वाले हैं वो भी, वेस्ट वाले भी, ईस्ट वाले भी। अगर दुनिया के किसी भी, भारत के किसी भी कोने से बच्चा पढ़ रहा है इलाहाबाद, तो उसे पता होगा कि इलाहाबाद में है क्या, ठीक है। इलाहाबाद में क्या होता है? कुंभ मेला होता है, यहाँ त्रिवेणी संगम है, ठीक है, यहाँ नदियों का संगम है, गंगा, यमुना, सरस्वती यहाँ मिलती हैं, यहाँ कुंभ मेला भी होता है, अर्ध कुंभ मेला होता है। इन्हीं चीज़ों के लिए बहुत फेमस है, अपना हिंदू धर्म ग्रंथों में से एक है इलाहाबाद, ठीक है। इसीलिए वहाँ के लोग बिल्कुल बिंदास रहते हैं, ठीक है, बिंदास जिंदा दिल रहते हैं, क्योंकि वहाँ इतना सारा धार्मिक स्थल है जहाँ ऊपर वाले का नाम आ गया, भगवान का नाम आ गया जहाँ, ठीक है, तो वहाँ तो सब बिल्कुल जिंदा दिल ही रहेंगे, बिंदाल रहते हैं, बिंदाल से बिंदास, बिंदास रहते हैं, ठीक है, बिंदास रहते हैं, जिंदा दिल रहते हैं, बिंदल जिंदा दिल एक सा लग रहा है ना। तो जब भी इलाहाबाद आएगा तो इलाहाबाद में आप क्या याद करोगे कि यहाँ बिल्कुल हिंदू धर्म ग्रंथों का स्थान है, यहाँ लोग टूरिस्ट प्लेस भी है, हिंदू धर्म ग्रंथ भी नहीं कहेंगे, टूरिस्ट प्लेस भी है, लोग दूर दूर से यहाँ घूमने आते हैं, देखते हैं यहाँ का त्रिवेणी संगम देखते हैं, यहाँ का मेला देखते हैं, बहुत ही फेमस है यहाँ सब कुछ। तो यहाँ इसीलिए बिल्कुल जो मन है अपना बिंदास रहता है, बिंदल रहता है, जिंदा दिल रहता है, तो इसीलिए राजेश बिंदल, ठीक है। ऐसे करके हम याद करेंगे। बाकी हिंट्स का तो क्या है वो हम खुद ही ट्रिक बनाते हैं, है नहीं, थोड़ा हम लोग के लिए याद करने के लिए इजी हो जाता है। इसी के साथ मैं थोड़ा और डिटेल में लेकर आई हूँ, जैसे इसका स्टैब्लिशमेंट कब हुआ, इसका न्याय क्षेत्र कौन सा है, इसका हेडक्वार्टर कौन सा है, ठीक है, और फर्स्ट चीफ जस्टिस कौन रहा इलाहाबाद हाई कोर्ट का, ठीक। अब न्याय क्षेत्र क्या है? न्याय क्षेत्र ये है, देखो है तो अपने, अ, स्टे हाई कोर्ट 25, ठीक है, तो 25 जैसे एक हाई कोर्ट है सपोज करो, उसके अंदर कितने क्षेत्र आ रहे हैं, वो कितने क्षेत्रों को कवर कर रहा है। जैसे इलाहाबाद है वो कितने क्षेत्रों को कवर कर रहा है, ठीक, और हेडक्वार्टर है मतलब उसकी लोकेशन कहाँ पर है। तो इस्टेब्लिशमेंट हुआ था 17 मार्च 1866 को।
और न्याय क्षेत्र इसका उत्तर प्रदेश है, मतलब उत्तर प्रदेश के जितना भी एरिया है उन सबको कवर करता है ये, ठीक है। उत्तर प्रदेश के पूरे एरिया को कवर करता है। हर एरिया का, उत्तर प्रदेश के हर एरिया का इंसान यहाँ जाके अपना इलाहाबाद हाई कोर्ट जाके अपनी अपील कर सकता है, शिकायत लगा सकता है, कुछ भी है। तो यहीं का उत्तर प्रदेश का ही इसके अंदर न्याय क्षेत्र आता है। और हेडक्वार्टर कहाँ है, मतलब लोकेशन कहाँ है इसकी, प्रयागराज में, ठीक है। फर्स्ट चीफ जस्टिस कौन रहा है इलाहाबाद हाई कोर्ट का? सर वॉल्टन मॉर्गन, ठीक। ये एडिशनल इन्फॉर्मेशन है आप लोग के लिए, काफ़ी हेल्पफुल होगी। नेक्स्ट है, who has been appointed as the new Chief Justice of Andhra Pradesh High Court? Andhra Pradesh उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो किया गया है अपने प्रशांत कुमार मिश्रा को, ठीक है। प्रशांत कुमार मिश्रा जी जो है आंध्र प्रदेश के नए चीफ जस्टिस बने हैं। तो हम इसको कैसे याद कर सकते हैं? आंध्र मतलब अंधेरा है ना, अंधेरा, और अंधेरा होते ही हम लोग सो जाते हैं, सब शांत होके सो जाते हैं, शांति तो रहते हैं, तो इसीलिए शांत होके सो जाते हैं अंधेरे में, ठीक है। अंधेरा और शांत को रिलेट कर लो। अंधेरे में क्या होता है, हम लोग सब लोग अपनी अगर ऑफिस में है, ड्यूटी में है, कहीं बाहर वर्क कर रहे हैं, कुछ भी है, कहीं बाहर गए हैं, तो सब लोग वापस घर ही आते हैं, शांत रहते हैं, सो जाते हैं। इसीलिए प्रशांत कुमार मिश्रा, ठीक। और इसका स्टैब्लिशमेंट कब हुआ था? 1 जनवरी 2019 को। न्याय क्षेत्र आंध्र प्रदेश ही है, हेडक्वार्टर कहाँ है? अमरावती में, ठीक। फर्स्ट चीफ जस्टिस कौन रहे अपने आंध्र प्रदेश के? चगारी प्रवीण कुमार जी रहे, ठीक। नेक्स्ट है, who has been appointed as the new chief justice of Bombay high court? Bombay उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश के रूप में किसे नियुक्त किया गया? ठीक। अब देखो बॉम्बे, बॉम्बे मुंबई, मुंबई में क्या होता है? मुंबई सब जानते हैं फिल्म सिटी है अपनी, क्या है? फिल्म सिटी है। फिल्म सिटी में सबसे फेमस एक्ट्रेस कौन है? जैसे अपने शाहरुख खान हो गया, सलमान खान हो गया, संजय दत्त हो गया, है ना, संजय दत्त हो गया, दत्त भी बहुत फेमस है, सुनील दत्त हो गया। तो संजय दत्त, सुनील दत्त ये सारे फेमस हैं यहाँ, तो यहाँ दत्त लोग बहुत फेमस हैं, है ना, दत्त लोग बहुत फेमस है, इसीलिए यहाँ का बना दिया अपना दत्त, दत्ता को अपना चीफ जस्टिस बना दिया, दीपांकर दत्ता, ठीक। तो दत्ता से ये रिलेट हो गया। दत्ता कहाँ होते हैं? दत्त कहाँ होते हैं मेनली? अपने मुंबई में, मुंबई में, मुंबई सिटी में है, ठीक है, फिल्म सिटी है वहाँ। तो हम दत्ता को ऐसे रिलेट कर देंगे दत्त से। तो दीपांकर दत्त जो हैं अपने नए चीफ जस्टिस बने हैं बॉम्बे हाई कोर्ट के, ठीक। अब देखते हैं, स्टैब्लिशमेंट हुआ था 14 अगस्त 1862 को। न्याय क्षेत्र कौन कौन से क्षेत्र अपने बॉम्बे हाई कोर्ट के अंदर आते हैं? गोवा हो गया, दादरा एंड नागर हवेली हो गया, दमन एंड दीव हो गया, महाराष्ट्र हो गया। ये सारे न्याय क्षेत्र अपने बॉम्बे हाई कोर्ट के अंदर आते हैं। और हेडक्वार्टर कहाँ है, इसकी लोकेशन कहाँ है? मुंबई में है, ठीक। फर्स्ट चीफ जस्टिस कौन रहा बॉम्बे हाई कोर्ट का? सर मैथ्यू रिचर्ड सैसून, ठीक।
नेक्स्ट है who has been appointed as the new chief justice of Calcutta high court? Calcutta उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश के रूप में किसे नियुक्त किया गया? ठीक, तो अपने कलकत्ता के नए चीफ जस्टिस कौन नियुक्त हुए हैं? प्रकाश श्रीवास्तव जी। ठीक है, प्रकाश श्रीवास्तव जी। अब देखते हैं क्या है। तो देखो कलकत्ता किसके लिए फेमस है? कलकत्ता किसके लिए फेमस है? कलकत्ता अपने रसगुल्ला, हर किसी ने सुना होगा, कलकत्ता मूवीज भी देखते होंगे हर कोई, आप लोग सीरियल्स भी देखते होंगे, ठीक है, और अवेयर भी होंगे आप लोग इन चीज़ों से। तो अपना जैसे कोलकाता है दुर्गा पूजा से फेमस है, रसगुल्ला से फेमस है, वहाँ बहुत अच्छे म्यूजियम है कोलकाता में, विक्टोरिया मेमोरियल है, है ना, बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं वहाँ, ठीक। तो इसीलिए वहाँ हमेशा प्रकाश रहता है, इसीलिए प्रकाश वास्तव में है, जो प्रकाश है वहाँ वास्तव में है कैलकाटा में, कैलकाटा में, क्योंकि वहाँ ये सब चीज़ें बहुत फेमस है। दुर्गा पूजा होती है, अब जब पूजा होगी, दुर्गा पूजा वहाँ की इतनी फेमस पूजा है कलकत्ता की कि पूरी लाइटिंग रहती है, पूरी लाइटनिंग से भरा रहता है उस टाइम पे कोलकाता, ठीक है। तो इसीलिए प्रकाश रहता है, तो प्रकाश वास्तव में है कलकत्ता में, ठीक है, कलकत्ता में प्रकाश वास्तव में है, ठीक, ऐसे करके याद हो जाएगा। नेक्स्ट है एस्टैब्लिशमेंट हुआ था 2 जुलाई 1862 को, ठीक। अब इसके अंदर कौन कौन से न्याय क्षेत्र आते हैं? Andaman and Nicobar island, West Bengal, ये न्याय क्षेत्र कलकत्ता हाई कोर्ट के अंदर आते हैं। हेडक्वार्टर कहाँ है, इसकी लोकेशन कहाँ है? कोलकाता में, ठीक। फर्स्ट चीफ जस्टिस कौन बने कलकत्ता हाई कोर्ट के? Barnes Peacock ji. Barnes Peacock ji इसके पहले चीफ जस्टिस बने कलकत्ता हाई कोर्ट के। नेक्स्ट है who has been appointed as the new chief justice of Chhattisgarh high court? Chhattisgarh उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश के रूप में किसे नियुक्त किया गया? अरूप कुमार गोस्वामी जी को, ठीक है, अरूप कुमार गोस्वामी जी को। अरूप कुमार गोस्वामी अपने नए चीफ जस्टिस बने हैं छत्तीसगढ़ हाई कोर्ट के। अब हम इसको कैसे याद करेंगे? गोस्वामी के 36 रूप हैं। जो गोस्वामी है कोई, ठीक है, गोस्वामी है, गोस्वामी के 36 रूप हैं और रूप से अरूप, 36 रूप है, ठीक। गोस्वामी के 36 रूप है अरूप कुमार गोस्वामी, छत्तीसगढ़ हाई कोर्ट के नए चीफ जस्टिस, ठीक। स्टैब्लिशमेंट हुआ था 1 नवंबर 2000 को। न्याय क्षेत्र है छत्तीसगढ़, हेडक्वार्टर है, लोकेशन है इसकी बिलासपुर में। इसके पहले चीफ जस्टिस बने हैं रमेश सूरजमल गर्ग जी, ठीक। काफ़ी हेल्पफुल इन्फॉर्मेशन है आप लोग के लिए, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। मुझे कमेंट में बताना आप लोग को काफ़ी मज़ा आ रहा होगा ट्रिक सुनकर, है नहीं? तो चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है अपना who has been appointed as the new chief justice of Delhi high court? Delhi उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? अपने जस्टिस सतीश चंद्र शर्मा जी को, ठीक है, सतीश चंद्र शर्मा जी अपने दिल्ली के नए चीफ जस्टिस बने। तो हम कैसे याद कर सकते हैं? दिल्ली के दिल में चांद बसता है। जो दिल्ली है, दिल दिल्ली के, दिल्ली वालों के दिल में चाँद बसता है, चाँद का मुखड़ा बसता है, चाँद बसता है। तो चाँद से हो गया सतीश चंद्र, चंद्र बसता है या चाँद कह दो, चंद्र बसता है, दिल्ली अपना दिल्ली हो गया, ठीक है। तो सतीश चंद्र शर्मा, चंद्र से हो गया चाँद और दिल्ली वालों के तो दिल में अपना चाँद बसता है, ठीक। तो यहाँ के दिल्ली के नए चीफ जस्टिस कौन है? सतीश चंद्र शर्मा जी। स्टैब्लिशमेंट हुआ था थर्टी फर्स्ट अक्टूबर 1966 को। न्याय क्षेत्र है दिल्ली, हेडक्वार्टर है न्यू दिल्ली, ठीक है। अब इसके पहले चीफ जस्टिस कौन रहे दिल्ली हाई कोर्ट के? चार जज रहे, K S Hegde, I D Dua, H R Khanna और एस के कपूर जी, ठीक है, चार जस्टिस रहे थे इसके पहले। नेक्स्ट है who has been appointed as the new chief justice of Guwahati high court. Guwahati उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? ठीक, तो ये नियुक्त किया गया है अपने रश्मिन मनहर भाई छाया जी को, रश्मिन मनहर भाई छाया जी को। तो कैसे याद कर सकते हैं इसको हम? गुवाहाटी, गुवाहाटी, घाटी, घाटी लग रहा है ना, घाटी, हाटी, घाटी। तो घाटी में भाई छाया ही रहती है, भाई छाया ही रहती है। गुवाहाटी में भाई छाया ही रहती है। गुवाहाटी घाटी, कोई भी घाटी है वहाँ सुंदर नज़ारा रहता है, वहाँ हमेशा छाया रहती है, ठीक है। गुवाहाटी घाटी, घाटी में भाई छाया ही रहती है। तो रश्मिन मनहर भाई छाया, ठीक। स्टैब्लिशमेंट हुआ था 1 मार्च 1948 को। कौन कौन से न्याय क्षेत्र इसके अंदर आते हैं? अरुणाचल प्रदेश भी गुवाहाटी हाई कोर्ट के अंडर आता है, असम भी, मिजोरम भी, नागालैंड भी। ये चारों न्याय क्षेत्र गुवाहाटी हाई कोर्ट के अंडर आते हैं। हेडक्वार्टर है गुवाहाटी, ठीक। फर्स्ट चीफ जस्टिस कौन रहे गुवाहाटी हाई कोर्ट के? Sir R F Lodge. Next है अपना who has been appointed as the new chief justice of Gujarat high court. Gujarat उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश के रूप में किसे नियुक्त किया गया? ठीक, तो अपने जो गुजरात हाई कोर्ट के हैं चीफ जस्टिस कौन चुने गए हैं? जस्टिस अरविंद कुमार जी, जस्टिस अरविंद कुमार जी। तो इसको कैसे याद कर सकते हैं? अरविंद ने बाहर रात गुजारी, गुजरात रात गुजारी रात, गुजरात, अरविंद ने बाहर रात गुजारी, अरविंद ने गुजारी रात बाहर, ठीक। तो अरविंद कुमार कौन है? नए चीफ जस्टिस हैं गुजरात हाई कोर्ट के, ठीक है। बाकी ये बस मैं एक ट्रिक बना रही हूँ, ऐसे भी किसी के नाम के साथ मेरे को हर्ट करने का कोई भी वो नहीं बनता, लेकिन मैं बस एक ट्रिक के साथ आप लोग को याद करने का तरीका बता रही हूँ, खुद का याद करने का तरीका है ये हम लोग का, आप लोग भी किसी भी तरीके से ट्रिक बना सकते हैं, ठीक है। बाकी अब देखते हैं, स्टैब्लिशमेंट हुआ था 1 मई 1960 को, न्याय क्षेत्र गुजरात इसके अंडर आता है, हेडक्वार्टर है इसकी लोकेशन अहमदाबाद में, ठीक। और गुजरात हाई कोर्ट के पहले चीफ जस्टिस कौन रहे? सुंदर लाल त्रिकमलदाई दास, ठीक।
नेक्स्ट है who has been appointed as the new chief justice of Jammu Kashmir and Ladakh high court. Jammu Kashmir और लद्दाख उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो ये नियुक्त किया गया है जस्टिस पंकज मित्तल को, ठीक, जस्टिस पंकज मित्तल को, जो कि अपने जम्मू कश्मीर और लद्दाख हाई कोर्ट के नए चीफ जस्टिस बने हैं, ठीक है। जम्मू कश्मीर आपको पता है आए दिन कुछ ना कुछ वहाँ रहता ही है, लड़ाई वगैरह होती रहती है फिर, ठीक है। तो अपना हम ऐसे याद कर सकते हैं जे एंड के में जम्मू एंड कश्मीर में मिसाल छोड़ी गई, मिसाल छोड़ी गई, ठीक है, छोड़ी गई, मिसाल से मिथाल बन रहा है ना, मिथाल छोड़ी गई या मिशाल छोड़ी गई, चलो मिथाली कर लो ताकि याद रहेगा। मिथाल छोड़ी गई तो मिथाल क्या होगा, मिथाल का सिमेट्री बन रहा है वो, है ना, एक राइम बन रहा है, मिथाल से मिशाल बन रहा है। तो पंकज मिथाल और मिशाल एक सा है, जे एन के में मिथाल वगैरह छोड़ी जाती है, तो मिशाल याद कर लो। तो क्या जम्मू एंड कश्मीर के नए चीफ जस्टिस न्यायमूर्ति पंकज मिथाल जी, ठीक। ये स्टैब्लिश हुआ था 26 मार्च 1928 को। इसका न्याय क्षेत्र है जम्मू एंड कश्मीर एंड लद्दाख, ठीक है। हेडक्वार्टर है, समर का हेडक्वार्टर है श्रीनगर, ठीक है, क्योंकि बहुत ठंड पड़ती है, बहुत ज़्यादा कोल्ड होता है यहाँ, बर्फीला एरिया है। और विंटर का है जम्मू। पहले चीफ जस्टिस रहे यहाँ के लाला कंवर सेन जी, ठीक। नेक्स्ट है अपना who has been appointed as the chief justice of Himachal Pradesh high court. Himachal Pradesh उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश के रूप में किसे नियुक्त किया गया? अपने अमजद एहतेशाम सईद जी को, ठीक है। जो हिमाचल प्रदेश के नए चीफ जस्टिस चुने गए हैं वो अमजद एहतेशाम शाद सईद जी चुने गए हैं। अब हम इसको कैसे याद कर सकते हैं? हिमाचल, हिमा, हिम, हिम क्या है? बर्फ। और वैसे भी हिमाचल प्रदेश नॉर्थ में है, अपना स्टेट है, नॉर्थ स्टेट है, बहुत बर्फीला है। नॉर्थ के तो सारे ठंडे इलाके हैं, हिमाचल प्रदेश में भी बहुत बर्फ़ पड़ती है, सबने सुना होगा शिमला, कुल्लू, मनाली, ये सारा, ठीक है। तो बर्फ़ में हमें क्या होता है, बर्फ़ में एहतियात, एहतियात मतलब सावधानी, ठीक है, एहतियात सैर करनी चाहिए, एहतियात ढंग से सैर करनी चाहिए, है ना। एहतियात मतलब सावधानी, एहतियात सैर करनी चाहिए। एहतियात से बना एहतेशाम, एहतियात और एहतेशाम एक सा लग रहा है ना, थोड़ा सिमेट्री, शहीद से सैर, ठीक है। तो बर्फ़ में, बर्फ़ क्या हो गया, हिम, हिमा में हमें एहतियात सैर करनी चाहिए, तो हिमाचल बन गया, हिमाचल से एहतेशाम शहीद, ठीक। स्टैब्लिशमेंट हुआ था 25 जनवरी 1971 को। न्याय क्षेत्र है इसका हिमाचल प्रदेश, हेडक्वार्टर है शिमला में, ठीक। इसके पहले चीफ जस्टिस कौन बने अपने हिमाचल प्रदेश हाईकोर्ट के? मिर्जा हमीदुल्ला बैग जी।
नेक्स्ट देखते हैं, who has been appointed as the new chief justice of Jharkhand high court. Jharkhand उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो अपने झारखंड के जो नए चीफ जस्टिस बने हैं वो रवि रंजन जी बने हैं, ठीक है, रवि रंजन जी बने हैं, ठीक। अब देखो क्या होता है, रवि मतलब सूर्य, ठीक है, रंजन मतलब हैप्पी, ठीक, मैं मीनिंग बता दे रही हूँ इसका, थोड़ा याद करने में आपको इजी हो जाएगा। तो देखो झरना देखकर, झरना देख, आप चलो ये मत लगाओ, सूर्य मत करो, झरना देख रवि जो है हैप्पी हो गया, रवि रंजन हो गया, ठीक है। झरना, झाड़ से झरना बन गया, और झरना देखे तो हर कोई खुशी हो जाता है, तो जो रवि था वो भी रंजन हो गया, हैप्पी हो गया, ठीक है। झरना से क्या बना, झारखंड से झरना बना और रंजन हो गया हैप्पी, ठीक है। स्टैब्लिशमेंट है 15 नवंबर 2000 को, न्याय क्षेत्र है झारखंड, हेडक्वार्टर है रांची। सबसे पहले यहाँ के चीफ जस्टिस कौन बने? विनोद कुमार गुप्ता जी, ठीक। नेक्स्ट है, who has been appointed as the new chief justice of Karnataka high court. Karnataka उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? अपने आलोक आराधे जी को, ठीक है, आलोक आराधे जी को। तो इसको कैसे याद कर सकते हैं? कर्नाटक से बन गया कर्नाटक, कर्नाटक बन गया कर्ण। कर्ण कौन है? अपने सूर्यपुत्र, सुना होगा आप लोगों ने बचपन में स्टोरी, सूर्यपुत्र, ठीक है। तो कर्ण की आराधना करते हैं, कर्ण की आराधना करते हैं, आराधे से बन गया आराधना, कर्ण की आराधना करते हैं, ठीक है। कर्नाटक से बन गया कर्ण, कर्नाटक और कर्ण एक सा लग रहा, कर्नाटक और कर्ण। और कर्ण की क्या करते हैं, कर्ण हमारे कोई भी भगवान कह लो, चलो अगर जिसने नहीं सुना सूर्यपुत्र हैं तो भगवान जी सुन लो या गॉड सुन लो, कोई भी, ठीक है, अपना मसीहा देख लो, तो उनकी हम आराधना करते हैं, ठीक है। आराधे से बन गया आराधना, तो आलोक आराधे अपने कर्नाटक के चीफ जस्टिस है नहीं, ठीक। इसका स्टैब्लिशमेंट हुआ था 1884 को, न्याय क्षेत्र है कर्नाटक, हेडक्वार्टर है इसका बेंगलुरु में, ठीक है। इसको पहले कहा जाता था हाई कोर्ट ऑफ मैसूर, ये क्वेश्चन भी इंपॉर्टेंट है, ठीक है, ऐसे क्वेश्चन भी पूछे जाते हैं। और सबसे पहले यहाँ के चीफ जस्टिस कौन रहे? वेंकटा मरिया, ठीक है, वेंकटारामा। तो इसके सबसे पहले कर्नाटक हाई कोर्ट के सबसे फर्स्ट चीफ जस्टिस रहे हैं। नेक्स्ट है, who has been appointed as the new chief justice of Kerala high court. Kerala उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो ये किसे नियुक्त किया गया है? अपना एस मणि कुमार जी को, एस मणि कुमार अपने केरल के नए चीफ जस्टिस बने हैं। तो हम ऐसे याद कर सकते हैं, केरल में हमें मणि मिल गई, हम केरल गए घूमने और केरल में हमें मणि मिल गई, ठीक है, मणि मिल गई, केरल गए, बहुत सुंदर जगह है वहाँ, तो हमें मणि मिल गई, तो केरल से मणि कुमार, ठीक है। केरल के नए चीफ जस्टिस कौन बने हैं? एस मणि कुमार जी। और इसका स्टैब्लिशमेंट हुआ था 1 नवंबर 1956 को। न्याय क्षेत्र है इसका केरला, लक्षद्वीप, हेडक्वार्टर है कोची, ठीक। फर्स्ट चीफ जस्टिस कौन रहे केरला हाई कोर्ट के? के टी कोशी जी, ठीक। नेक्स्ट है अपना who has been appointed as the new chief justice of Madhya Pradesh high court. Madhya Pradesh उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? अपने न्यायमूर्ति रवि मलिमठ को। जो अपने जस्टिस रवि मलिमठ हैं वो मध्य प्रदेश के नए चीफ जस्टिस के रूप में नियुक्त हुए हैं, ठीक है। तो हम कैसे याद कर सकते हैं कि जो हमारा सूर्य है, हमारा सूर्य है, ठीक है, हमारा सूर्य है वो मठ के मध्य में आ गया। अब आप कहोगे ये क्या है, ये कैसे याद हो सकता है? अब देखो, सूर्य कौन है अपना? रवि। रवि का नाम, रवि को और क्या बोलते हैं? सूर्य भी बोलते हैं, ठीक है, रवि को सूर्य भी बोलते हैं। मठ क्या हो गया? यहाँ से हमने मठ निकाल दिया, और वैसे मठ क्या हो गया? एक मंदिर हो गया जहाँ साधु संत रहते हैं, उनको मठ बोला जाता है, ठीक है, बोला जाता है, बहुत लोगों ने सुना भी होगा, ठीक है। सूर्य जो है मंदिर के मठ मध्य में आ गया, मध्य प्रदेश, ठीक है। जो अपना सूर्य है, सूर्य ना कह के आप रवि कह लो, चलो, जो रवि है वो रवि मठ के मध्य में आ गया। मठ मतलब मंदिर, ठीक है, या फिर कोई भी ठिकाना जहाँ साधु संत रहते हैं, जहाँ भी साधु संत ऐसे प्रीस्ट वगैरह रहते हैं, वो जगह अपना आप में ही बहुत ज़्यादा पवित्र हो जाती है, है नहीं? तो मठ के मध्य में आ गया, ठीक। तो इसीलिए रवि मलिमठ मध्य प्रदेश के नए चीफ जस्टिस हैं, ऐसे याद कर लेंगे, इजी हो रहा है, ठीक। अब इसका स्टैब्लिशमेंट 2 जनवरी 1936 को हुआ था, न्याय क्षेत्र मध्य प्रदेश में, हेडक्वार्टर जबलपुर में। पहले चीफ जस्टिस रहे हैं एम हिदायतुल्ला जी रहे हैं, और इसको पहले कहा जाता था हाई कोर्ट ऑफ नागपुर, ठीक है, हाई कोर्ट ऑफ नागपुर, अब मध्य प्रदेश हाई कोर्ट कहा जाता है, पहले हाई कोर्ट ऑफ नागपुर कहा जाता था, ठीक। नेक्स्ट है अपना who has been appointed as the new chief justice of Madras high court. Madras उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? मुंशी नाथ भंडारी जी को। मद्रास हाई कोर्ट के नए चीफ जस्टिस मुंशी नाथ भंडारी जी बने हैं, ठीक है। अब हम कैसे याद कर सकते हैं? हम ये याद कर सकते हैं मुनि, जो कोई मुनि है, जैसे बाबा लोग हो गए, कोई भी हो गया, घर आते हैं बाबा भी, अगर हम बाबा का भंडार देखेंगे, जो हम बाबा का भंडार, मुनि भंडार देखेंगे, अगर हम मुनि का भंडार देखेंगे तो हम मद मद हो जाएंगे, मद मस्त हो जाएंगे, मद मस्त हो जाएंगे, ठीक है।
तो देखो, मुनि भंडार, मुनीश्वर नाथ भंडार हो गया, मद मद मतलब मद्रास, मद मद मतलब मद्रास, ठीक है। तो मुनि का भंडार देख के हम बहुत ही खुश हो गए भाई, हमें मजा आ गया वो देखकर। तो मुनि भंडार से मुनीश्वर नाथ भंडारी, मद से आ गया मद्रास, ठीक। तो इसीलिए मद्रास हाई कोर्ट का जब भी याद आएगा तो मद, मद्रास से ऐसे याद करना है कि मद्रास से मस्त हो गए हम। क्या देख के मस्त हुए थे हम? तो मुनि का भंडार देख के मस्त हुए थे मुनीश्वर नाथ भंडारी, ठीक। तो मद्रास हाई कोर्ट का याद देखेंगे हम, स्टैब्लिशमेंट हुआ है 15 अगस्त 1862 को। तमिलनाडु पौंडीचेरी इसके न्याय क्षेत्र हैं और हेडक्वार्टर लोकेशन है चेन्नई में। अगर हम फर्स्ट चीफ जस्टिस की बात करें मद्रास हाई कोर्ट की, sir Thomas Andrew Lumisden Strange थे इसके पहले चीफ जस्टिस, ठीक। नेक्स्ट है, who has been appointed as the new chief justice of Manipur high court. Manipur उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? पीवी संजय कुमार को, ठीक। तो मणिपुर चीफ जस्टिस के नए, मणिपुर हाई कोर्ट के नए चीफ जस्टिस बने हैं पीवी संजय कुमार। कैसे याद करेंगे? मणि, मनी, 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 मणिपुर का मनी निकाल लो। मनी क्या है? पैसा। पैसा देखकर, ठीक है, पैसा देखकर मनी से पीली संजय ने, पी वी संजय ने, ठीक है। जो भी संजय है, मेरा आ, मतलब बिल्कुल सेंटिमेंट हर्ट करने का नहीं, वो तो मैं खाली एक ट्रिक बता रही हूँ, मैं बार बार कह रही हूँ ये चीज़, ठीक है। तो मनी से पी ली, पी वी को पीली संजय ने, ठीक है, मनी पैसा आया उसके पास और उसने पी ली, ठीक है। तो मनी से आ गया मनी, मनी देख के पी ली संजय ने, तो पी वी संजय कुमार है नए chief justice Manipur high court के। स्टैब्लिशमेंट हुआ था 25 मार्च 2013 को, न्याय क्षेत्र है मणिपुर, हेडक्वार्टर है इम्फाल, और इसके पहले चीफ जस्टिस बने अभय मनोहर स्पैर जी, ठीक। नेक्स्ट है, who has been appointed as the new chief justice of Meghalaya high court. Meghalaya उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश के रूप में किसे नियुक्त किया गया? संजीव बनर्जी को। संजीव बनर्जी अपने नए चीफ जस्टिस बने मेघालय हाई कोर्ट के। संजीव का जीव निकाल दो, बनर्जी का वन निकाल दो, वन, जीव और वन। मेघा देखकर बहुत ही प्रसन्न हो गए, मेघा देखकर खुश हो गए, ठीक। मेघा क्या है अपना? मेघा मतलब बादल, क्लाउड्स, क्लाउड्स, मेघा, मेघा आ गई या फिर बारिश, ठीक है। जितने भी जीव है, वन है, वो मेघा देख के खुश हो गए, इसीलिए संजीव बनर्जी नए चीफ जस्टिस है मेघालय हाई कोर्ट के, ठीक।
मेघालय high court की बात करें ट्वेंटी थर्ड मार्च 2013 को स्टैब्लिशमेंट हुआ था, नया न्याय क्षेत्र इसका मेघालय है, हेडक्वार्टर शिलोंग में है, ठीक। मेघालय high court के पहले चीफ जस्टिस कौन रहे हैं? टी मीना कुमारी जी। नेक्स्ट है, who has been appointed as the new chief justice of Orissa high court? Orissa उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो एस मुरलीधर को, ये डी नहीं है, ठीक है, एस मुरलीधर को अपना नया चीफ जस्टिस चुना गया है उड़ीसा high court में। तो हम कैसे याद कर सकते हैं? उड़ी, उड़ी मतलब उड़कर या फिर उठकर, उठकर कृष्ण ने मुरली बजाई, मुरली बजाई, तुरंत उठकर और उड़कर कृष्ण ने मुरली बजाई। तो मुरलीधर कहाँ के नए चीफ जस्टिस हैं? उठकर उड़ीसा के, ठीक। अब इसका स्टैब्लिशमेंट कब रहा? 3 अप्रैल 1948 को। न्याय क्षेत्र उड़ीसा में है, हेडक्वार्टर कटकट कटक में है, ठीक। अब पहले चीफ जस्टिस कौन रहे हैं उड़ीसा high court के? बीरा किशोर रे जी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who has been appointed as the new chief justice of Patna high court? Patna उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? संजय करोल को, संजय करोल को, ठीक। अब देखते हैं जो संजय है, संजय दत्त ही लगा लो, जो संजय है, संजय का रोल, संजय रोल जो है पटाना है, वो किसी को पटाना है, ठीक है। संजय का रोल पटाना है, तो संजय रोल पटाना, ठीक है, संजय का रोल पटना, याद हो जाएगा। पटना का नया चीफ जस्टिस कौन है? संजय करोल। स्टैब्लिशमेंट हुआ था 2 सितंबर 1916 को, न्याय क्षेत्र है बिहार, हेडक्वार्टर है पटना। और यहाँ के पहले चीफ जस्टिस कौन रहे? एडवर्ड मेनर्ड देस चैम्स चैमियर, ठीक। नेक्स्ट अपना, who has been appointed as the chief justice of Punjab and Haryana high court? Punjab और हरियाणा उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश के रूप में किसे नियुक्त किया गया? रवि शंकर झा को, ठीक है, रवि शंकर झा को। अब देखो हम कैसे याद कर सकते हैं, हर टाइम अगर हम शंकर का नाम लेंगे, हर टाइम, हर, हर से निकल गया हमारा हरियाणा, ठीक है, हरियाणा निकल गया। हर टाइम अगर हम शंकर का नाम लेंगे तो हमारी जेब हमेशा भरी रहेगी, है ना। जब हम बिल्कुल भक्ति में, गॉड में, भगवान में, कुरान में, किसी में भी बिलीव नहीं करेंगे तो कहते हैं ना भगवान को थोड़ा याद कर लो, ठीक रहता है। तो अगर हम शंकर का नाम लेंगे तो जेब हरी भरी रहेगी हमारी, जेब मतलब पॉकेट हरी भरी रहेगी। तो जेब से पंजाब और हरियाणा से हर, तो अब जब भी पंजाब और हरियाणा का आएगा तो पंजाब से आप लगाओगे पंजाब जेब, हरियाणा का हर, तो जेब हरी कब रहेगी? जब शंकर भगवान का नाम लेंगे, मतलब रवि शंकर झा, ठीक।
तो यहाँ का स्टैब्लिशमेंट हुआ था 15 अगस्त 1947 को। न्याय क्षेत्र है चंडीगढ़, हरियाणा और पंजाब। हेडक्वार्टर है यहाँ का चंडीगढ़, ठीक है। पहले चीफ जस्टिस कौन रहे हैं? रामलाल जी रहे हैं, ठीक है। इसको पहले क्या कहा जाता था? अब तो Punjab and Haryana high court कहा जाता है, पहले इसको हाई कोर्ट ऑफ लाहौर कहा जाता था 1919 में, ठीक। नेक्स्ट है who has been appointed as the new chief justice of Rajasthan high court. Rajasthan उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? संभाजी शिवाजी शिंदे को, डी ऑप्शन। अब कैसे है देखो, राजस्थान हर कोई जानता है, राजस्थान, जयपुर, जैसलमेर, यहाँ सारे बड़े बड़े कोर्ट्स हैं, मतलब बड़े बड़े किला हैं यहाँ, है ना, किला है यहाँ बहुत बड़े बड़े, और वहाँ राजा महाराजा रहा करते थे पहले से ही, तुम लोग को पता है, ठीक है, सबको पता है ये बात। कोई भी कहीं का भी है, किसी भी वेस्ट का है, ईस्ट का है, नॉर्थ का, साउथ का, हर किसी को पता है कि राजस्थान जैसी जगह पे पहले बहुत राजा महाराजा रहते, शिवाजी रहते थे, महाराणा प्रताप रहते थे। अब मैं बोल रही हूँ शिवाजी महाराणा प्रताप क्योंकि इससे रिलेट हो रहा है, ठीक है। तो बड़े बड़े महापुरुष रहे हुए हैं हमारे राजस्थान किलाओं में, तो इसीलिए राजस्थान के जो बने नए चीफ जस्टिस संभाजी शिवाजी शिंदे बने। स्टैब्लिशमेंट हुआ 21 जून 1949 को, न्याय क्षेत्र राजस्थान है और हेडक्वार्टर जोधपुर में है। और पहला चीफ जस्टिस कौन रहा यहाँ का? कमला कांत वर्मा जी, ठीक। नेक्स्ट है who has been appointed as the new chief justice of Sikkim high court. Sikkim उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? विश्वनाथ सोमंदर को, ठीक। तो विश्वनाथ सोमंदर अपने नए चीफ जस्टिस के रूप में चुने गए हैं सिक्किम हाई कोर्ट के। अब देखिए, समंदर मतलब समंदर, समंदर में हम सिक्के फेंकते हैं ताकि हमारी विश पूरी हो जाए। समंदर में सिक्के, सिक्किम से बन गया सिक्के, समंदर में सिक्के फेंक के फेंकते हैं ताकि हमारी विश पूरी हो जाए। तो विश्वनाथ समंदर और सिक्किम का सिक्के, ठीक। तो नए चीफ जस्टिस कौन है सिक्किम के? विश्वनाथ समंदर। अब ये एस्टैब्लिशमेंट हुआ था 16 मई 1975 को, न्याय क्षेत्र है सिक्किम, हेडक्वार्टर है गैंगटॉक, ठीक। यहाँ के पहले सिक्किम हाईकोर्ट के पहले चीफ जस्टिस रहे मनमोहन सिंह गुजराल। नेक्स्ट है अपना who has been appointed as the new chief justice of Telangana high court. Telangana उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो ये नियुक्त किया है अपने उज्जवल भुइयां को, उज्जवल भुइयां को। अब देखिए, अगर हम तेल डालेंगे किसी में भी, दिए में कह लो, लालटेन में कह लो, किसी में भी तेल डालेंगे तो उज्जवल होगा। अगर दिया डाल के भी, दिया में भी तो तेल डाल के उज्जवल होता है, है ना, उजाला होता है। तो तेलंगाना का तेल और उज्जवल का उज्जवल भुइयां। तो नए चीफ जस्टिस तेलंगाना के कौन है? तेल डाल के उज्जवल करना, ठीक है, उज्जवल भुइयां।
स्टैब्लिशमेंट हुआ था 1 जनवरी 2019 को, न्याय क्षेत्र है तेलंगाना, हेडक्वार्टर है हैदराबाद में, ठीक। इसके पहले चीफ जस्टिस कौन रहे? टी वी राधा कृष्ण जी, ठीक है। और जब इनिशियल में ये कैसे स्टैब्लिश हुआ था, हाई कोर्ट ऑफ हैदराबाद के नाम से हुआ था, फिर हाई कोर्ट ऑफ आंध्र आंध्र प्रदेश हुआ, अब एट लास्ट ये हाई कोर्ट ऑफ तेलंगाना हुआ 2019 में, ठीक है। सबसे पहले हाई कोर्ट ऑफ हैदराबाद रहा, फिर 1956 में हाई कोर्ट ऑफ आंध्र प्रदेश हुआ, फिर 2019 में हाई कोर्ट ऑफ तेलंगाना बना, ठीक। नेक्स्ट है who has been appointed as the new chief justice of Tripura high court. Tripura उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? इंद्रजीत महंती को, इंद्रजीत महंती को, ठीक है। तो हमारे जो इंद्र भगवान हैं वो त्रिजगत के, त्रिजगत के लेखा जोखा है। त्रि से आ गया त्रिपुरा, इंद्र से आ गया इंद्रजीत। तो जो अपने इंद्र है वो त्रिजगत के लेखा जोखा रखते हैं, ठीक है। तो त्रि मतलब त्रिपुरा, त्रिपुरा, ठीक है, और इंद्र से आ गया इंद्रजीत महंती। तो इंद्रजीत महंती अपने नई चीफ जस्टिस हैं त्रिपुरा हाई कोर्ट के। अगर हम त्रिपुरा हाई कोर्ट की बात करें, स्टैब्लिशमेंट हुआ था 26 मार्च 2013 को, न्याय क्षेत्र है त्रिपुरा, हेडक्वार्टर है अगरतला, और इसके चीफ जस्टिस है पहले दीपक गुप्ता जी। फिर है हमारा who has been appointed as the new chief justice of Uttarakhand high court. Uttarakhand उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो ये नियुक्त किया गया है अपने विपिन संघाई को, ठीक है। विपिन संघाई अपने नए चीफ जस्टिस बने हैं उत्तराखंड के। उत्तराखंड कहाँ है? अपना नॉर्थ में है, ठीक है, पहाड़ी इलाका है, पूरा पूरा पहाड़ी इलाका है। और पहाड़ी इलाके से आप क्या इमेजिन कर सकते हो? अगर जिसने देखा है तो बहुत अच्छी बात है, जिसने पहाड़ी इलाके नहीं देखे हैं आप क्या इमेजिन कर सकते हो? जन होंगे, जल हो, वो सॉरी वन होंगे वहाँ, जंगल होंगे वहाँ, घने घने जंगल होंगे, पेड़ होंगे, पौधे होंगे, यही तो होता है ना पहाड़ी इलाकों में। और विपिन क्या होता है? विपिन का मतलब ही वन होता है, विपिन का मतलब ही वन होता है, वन, जंगल। तो इसीलिए विपिन जो है अपने उत्तराखंड से रिलेट हैं, ठीक है। तो विपिन सांघे कहाँ के बन गए? उत्तराखंड हाई कोर्ट के नए चीफ जस्टिस बन गए, ठीक। अब अगर हम उत्तराखंड हाई कोर्ट की बात करें तो स्टैब्लिशमेंट हुआ था 9 नवंबर 2000 को। न्याय क्षेत्र इसका उत्तराखंड है और पूरा उत्तराखंड का न्याय क्षेत्र है, यहाँ बिलोंग करता है, और जो इसकी लोकेशन है वो नैनीताल में है, ठीक। अब इसके पहले चीफ जस्टिस कौन रहे? अशोक देसाई जी रहे। यहाँ तक के तो पूरे हाई कोर्ट के डिटेल में लिस्ट थी जो अभी करंट के टॉपिक चल रहे हैं। अब हम थोड़े प्रीवियसली भी बात करेंगे और थोड़े वन लाइनर पे बात करेंगे, बने रहना लास्ट तक, ठीक।
अब जैसे हम बात करते हैं सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया की, तो सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया भी सबसे बड़ा कोर्ट है, हाई कोर्ट से बड़ा कोर्ट है। इसके चीफ जस्टिस हैं एन वी रमन जी। जुरिडिक्शन है इंडिया, पूरा इंडिया का कोई भी इंसान या कोई भी राज्य, कोई भी यूनियन टेरिटरी यहाँ अपनी अपील कर सकता है। पूरा न्याय क्षेत्र इसके अंडर आता है, पूरा न्याय क्षेत्र इसके अंडर आता है, ठीक है। और स्टैब्लिशमेंट हुआ था 26 जनवरी 1950 को। हेडक्वार्टर का है नई दिल्ली। नई दिल्ली अपनी कैपिटल है, सबसे बड़ा है, तो वहीं इसका हेडक्वार्टर है। सबसे पहले चीफ जस्टिस कौन रहे सुप्रीम कोर्ट है? हीरा लाल जे कानिया जी रहे। और ईयर कौन सा था? 1950, ठीक है। काफ़ी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है ये आप लोग के लिए, नोट डाउन कर सकते हो यहाँ पर या फिर स्क्रीनशॉट ले सकते हो, ठीक। अब थोड़ा वन लाइनर पे बात करते हैं। हमारा सबसे ओल्डेस्ट हाई कोर्ट कौन सा है? सबसे पुराना high court Calcutta high court, ठीक। अब जो अपने हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस हैं वो प्रेसिडेंट के द्वारा अपॉइंट किया जाता है। ऐसा भी पूछ सकते हैं कि हाई कोर्ट के अपने चीफ जस्टिस को कौन अपॉइंट करता है? प्रेसिडेंट करते हैं। और प्रेसिडेंट भी किसके कंसल्टेशन से करते हैं? ठीक है, चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया के और गवर्नर ऑफ the state, उस स्टेट के गवर्नर की कंसर्न से करते हैं, ठीक। जो अपने हाई कोर्ट के जज हैं वो अपना रेजिग्नेशन लेटर किसको देते हैं? प्रेसिडेंट को, ठीक। हाई कोर्ट के जज कब तक, कौन सी एज तक अपनी ऑफिस में रह सकते हैं या फिर अपना ऑफिस होल्ड करते हैं? बासठ साल तक, सिक्सटी टू ईयर्स तक, ठीक है। फिर जो जज हैं हाई कोर्ट के, ये सारा इंग्लिश में लिखा हुआ है, इंग्लिश वाले बच्चे इंग्लिश में देख सकते हैं, मैं हिंदी में बता दे रही हूँ आप लोग को, ठीक है। तो जो हाई कोर्ट के जज हैं वो अपना ओथ और एफर्मेशन किसके सामने लेते हैं? अपनी ओथ किसके सामने लेते हैं? गवर्नर ऑफ the state के, ठीक है, स्टेट के राज्यपाल के सामने, ठीक। विच है is the only one union territory having high court? कौन सी एक यूनियन टेरिटरी है जिसके पास हाई कोर्ट है? ठीक है, यूनियन टेरिटरी एक है जो है दिल्ली, उसके पास अपना हाई कोर्ट है। कितने हाई कोर्ट हैं अपने भारत में? Total number of high court 25, ठीक है। पहली वुमेन, पहली महिला जो कि हाई कोर्ट की जज बनी, पहली फर्स्ट, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, अन्ना चांडे जी जो कि केरला हाई कोर्ट की बनी, ठीक। पहली women chief justice of high court, first women chief justice of high court. ये चीफ जस्टिस की बात बोल रहे हैं, ये तो जज बनी हाई कोर्ट की, ये चीफ जस्टिस बनी हाई कोर्ट की लीला सेठ हिमाचल प्रदेश की, ठीक। Which number, which high court have the largest number of benches? किस उच्च न्यायालय में न्यायपीठों की संख्या सबसे अधिक है? गुवाहाटी हाई कोर्ट की, ठीक है, गुवाहाटी हाई कोर्ट की। तो यहाँ तक के डिटेल में लिस्ट थी, मैंने एक एक राज्य का पूरे ट्रिक के साथ बहुत ही अच्छे एक्सप्लेनेशन के साथ बताया। उम्मीद करती हूँ आपको काफ़ी हेल्पफुल लगा होगा आने वाले एग्जाम्स के लिए, और वन लाइनर भी बहुत इंपॉर्टेंट, बहुत हेल्पफुल है आप लोग के लिए। चलिए मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में।